Hello students, welcome to my YouTube channel. आप सब लोगों ने inspire scholarship में अपना नाम चेक कर लिया होगा। आज हम आगे प्रोसेस क्या है वो देखेंगे इस वीडियो में पूरा। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो inspire scholarship के बारे में आप जाके देख सकते हैं। इस यूट्यूब चैनल में एक प्लेलिस्ट बना हुआ है scholarship 2020-21, वहाँ पे आप लोगों को scholarship inspire scholarship के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी, आपका नाम आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर आप इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ आपको रेगुलर अपडेट्स दिए जाते हैं और education related tips and tricks दी जाती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। <clears throat> ये आप देखेंगे यहाँ पे inspire scholarship, इसकी लास्ट डेट क्या है। लास्ट डेट यहाँ फर्स्ट नवंबर से लेके इकतीस दिसंबर तक फॉर्म भरने की है। अब आता है आपका, नीचे चलेंगे हम यहाँ पर तो देखिए कोर्स, कोर्स किस कोर्स के लिए कहा गया है, कितने पैसे मिलेंगे, ये सब भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। BSc, BSc honours, four year BSc, five year integrated MSc जो कि यूजीसी कॉलेज से रिकॉग्नाइज्ड है। पैसे मिलेंगे आपको अस्सी हज़ार रुपये। यहाँ पर आपको साठ हज़ार रुपये पहले मिलेंगे, उसके बाद बीस हज़ार मिलेगा, ऐसा लिखा है। The cash value payable to the she scholarship holder is sixty thousand with with a some time attachment fee of twenty thousand. अच्छा, मतलब ये कह रहे हैं कि सिक्सटी थाउजेंड तो है प्लस ट्वेंटी थाउजेंड और आपको दिया जा रहा है। ये आपने देखा। अब हम नीचे यहाँ पे चलेंगे, एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी क्या है इस scholarship की, ये टेबल वन टू थ्री में आप फोर में आपको नीचे देखने को मिलेगा। हम नीचे इसमें बात करेंगे। Students, स्टूडेंट की एज जो है वो सत्रह से बाईस साल की होनी चाहिए, जो कि इस ईयर ही सिर्फ क्लास ट्वेल्व पास किए हों। अब ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये कुछ पॉइंट्स है आपको समझ में रखना है, ध्यान में रखना। अब डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से मैंडेटरी है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आपका कास्ट सर्टिफिकेट, ये मैंडेटरी नहीं है, छोड़ देंगे। Class twelve marksheet, class ten marksheet, ये अगर आपने J double E main, J double E advance, NEET या फिर एन टी एस सी ऐसा कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है उसके लिए। और सबसे ज़रूरी है ये इंडोर्समेंट फॉर्म, जहाँ पे आपको अपने प्रिंसिपल का साइन सील लगवाना ज़रूरी है। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, अगर ये नहीं रहता तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि बाकी सारे डॉक्यूमेंट सबके पास रहते हैं, कॉमन ये ही नहीं मिल पाता है स्टूडेंट्स को, क्योंकि और समय अभी कोरोना का है, फिर भी आपको इसको जाना है। मैं इसलिए इतना ज़्यादा इसे हाईलाइट कर रही हूँ क्योंकि आपको इसी को ही सबसे पहले बनाना ज़रूरी है।
अब देखिए प्रीवियस ईयर का कट ऑफ छत्तीसगढ़ में कितना गया था ये देख लेते हैं, 85.20 गया था 2019 का कट ऑफ। और आप देख सकते हैं ये अदर स्टेट्स का भी क्या-क्या कट ऑफ गया था और कट ऑफ कैसे निकाला है ये भी देखिए यहाँ पे बताया गया है। अब देखिए यहाँ पे अब आते हैं टेबल टू में। टेबल टू में क्या बताया गया है कि अगर आप नेशनल लेवल का कोई सर्टिफिकेट अटैच कर रहे हो और आप टॉप टेन थाउजेंड रैंक में आ रहे हो कॉमन मेरिट लिस्ट में, एडवांस में, नीट में, तो आप एलिजिबल हो। अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में अगर आपको एडमिशन लेना है four year MSc BSc course में, उसके लिए यहाँ पर आपका ये रहेगा। अब उसके बाद बात करते हैं कि यहाँ पे आपका स्कोप यानी कि कौन-कौन से सब्जेक्ट से आपने आप एमएससी करने जा रहे हैं तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे आपका कोर्स दिया हुआ है। तो इसीलिए एक स्टूडेंट्स ने मुझसे पूछा था कि मैम क्या बीएससी एग्रीकल्चर वाले फील्ड कर सकते हैं, तो वो नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर ये पूरा दिखा रहा है क्योंकि यहाँ पे ये सब्जेक्ट्स दिया हुआ है। आप इन सब्जेक्ट्स में से किन्हीं कोई भी सब्जेक्ट्स में अगर एमएससी कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। प-, पर कंडीशन यही है कि आपका इंस्पायर स्कॉलरशिप में नाम होना चाहिए। बात समझ आ चुकी होगी आप लोग को। अब यहाँ पे सिलेक्शन किस तरीके से करेंगे, यानी कि देखिए अभी जो नाम आए हैं वो अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो आपके स्कूल में शायद छः से दस लोगों को सेलेक्ट किया होगा और मेरे अकॉर्डिंग एक स्कूल में से एक या दो लोगों को ही स्कॉलरशिप मिलेगी, इंस्पायर स्कॉलरशिप। अब सवाल उठता है कि फॉर्म कहाँ से भरना है। फॉर्म आपको भरना है इस वेबसाइट में जाकर, इस वेबसाइट पे जाकर। आगे और भी वीडियोस आएंगे इंस्पायर स्कॉलरशिप से लेके, आपको सिर्फ मैं अभी वेबसाइट बता रही हूँ, इस वेबसाइट से जाकर आपको भरना है। अब मैं उम्मीद कर रही हूँ कि मैं नेक्स्ट वीडियो आप तक लेके आऊँ कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस करना है, क्योंकि इंस्पायर स्कॉलरशिप में आप वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो भी आप नहीं समझ पाएंगे कि फॉर्म कैसे भरना है। तो मैं बताऊंगी, लेकिन अभी यहाँ तक जो भी मैंने बताया आपको समझ आया होगा। लेकिन एक चीज़ बताना और चाहूँगी कि इंस्पायर स्कॉलरशिप का अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपको सिर्फ इंस्पायर स्कॉलरशिप का ही पैसा मिलेगा और अदर स्कॉलरशिप का पैसा नहीं मिलेगा।
आप फॉर्म भर सकते हैं, आप नेशनल का भी भर सकते हैं, आप सीजी का भी भर सकते हैं, आप इंस्पायर का भी भर सकते हैं, लेकिन इसमें से सिर्फ और सिर्फ एक ही मिलेगा। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर आप तीनों भर दें तो आपका नाम रिजेक्ट हो जाएगा। नाम रिजेक्ट नहीं होगा, बस ऐसा होगा आपका कि आपको सिर्फ एक scholarship मिलेगी, बाकी scholarship से आपका नाम काट दिया जाएगा। लेकिन पहले से आप तीनों में अप्लाई कर देंगे तो आपका तीनों में फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अप्लाई कर सकते हैं, बट जिस भी स्कीम में ये गवर्नमेंट उस एट द मोमेंट आपको जब scholarship आएगा तभी पता चल पाएगा कि आपको कौन सी scholarship दी जा रही है। ये सिर्फ और सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट ही डिसाइड करती है कि कौन सा scholarship किसे देना है, पैसे कितने, फंड्स कितने हैं, उसके अकॉर्डिंग ही ये scholarship दी जाती है। तो अभी तक मैंने जितना बताया है, मैं उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में इतना कुछ समझ में आया होगा inspire scholarship के बारे में। नेक्स्ट वीडियो मैं कोशिश करूँगी कि आप लोगों के लिए लेके आऊँ कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, क्योंकि अब आप लोग समझ लीजिए अप्रॉक्स एक महीने जा चुके हैं और शायद अब बहुत से Students हैं जिन्हें अब पता चल रहा है कि उनका नाम आया है। बट कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि अभी हमारे पास एक महीने हैं और हम को पूरी पूरी कोशिश करेंगे। आज तो वैसे भी हॉलीडे है, तो आज मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगी कि आप लोग के लिए वो कैसे फॉर्म भरना है, स्टेप बाय स्टेप वो वीडियो ला सकूँ। सो Students, उम्मीद करती हूँ इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताया आप लोग को समझ आया होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.